पांच ऐसी चीजें जो अगर आपने कर ली तो stock market या म्यूचुअल फंड से बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। हम ऐसे शुरू नहीं करेंगे क्योंकि ये है एक टिपिकल वीडियो यूट्यूब की। आपको पता है मेरे चैनल के ऊपर कैसी वीडियोस आती हैं, हम एक प्रैक्टिकल फॉर्मेट फॉलो करते हैं। ये टिपिकल यूट्यूब वीडियो नहीं आएगी जो आपको पांच तरीके बताएगी। मैं आपको बताऊंगा पांच रियल प्रैक्टिकल थिंग जिससे आप एक्चुअली में अच्छा पैसा कमा सकते हो। इसका प्रूफ मैं खुद हूँ, मेरी फैमिली मेंबर्स हैं, because मैं एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ और मैंने खुद राशन की लाइन में लग करके राशन लिया है। उसके बाद यहाँ तक की जो जर्नी रही है काफी ज्यादा हार्ड रही है। और वहीं पे अगर आपके पास ऑलरेडी पांच सात दस करोड़ रुपए बन चुके हैं तो भाई ये चैनल आपके लिए डेफिनेटली नहीं है, because आपने एक अच्छा माइलस्टोन अचीव कर लिया है तो आप कोई अच्छा जा करके पी एम एस ज्वाइन कर सकते हो। ये वीडियो उनके लिए काफी इंटरेस्टिंग हो सकती है जो अभी शुरू कर रहे हैं अपनी जर्नी या जो काफी ज्यादा पैसा बनाना चाहते हैं इन अ लॉन्ग रन। जो सबसे पहला स्टेप है और सबसे इंपॉर्टेंट है और यही ज्यादातर लोग नहीं लेते, वो है कि स्लोली स्टेडली शुरू करो। देखो जब भी शेयर बाजार ऊपर जा रहा होता है तो हम ये सोच रहे होते हैं अरे भाई अब तो शेयर बाजार में पैसा बन रहा है, अब उठा करके सारा का सारा पैसा झोंक दो एक ही जगह पर और यहीं पे बनेगा हमारा सारा का सारा पैसा, यहीं से हो जाएगी हमारी जिंदगी मस्त। और इसी वजह से लोग आते हैं और लेते हैं बहुत बड़े बड़े लोन आकर के इन्वेस्ट करते हैं stock market में, और वहीं पे जो stock market होती है वो धड़ाम से नीचे गिर जाती है और जिस वजह से ज्यादातर लोग पैसा बर्बाद कर लेते हैं। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है दो हज़ार चौबीस के अंदर, ये लिख लो अपनी नोटबुक के अंदर कि अगर आप stock market में नए आए हो, आपको साल डेढ़ साल दो साल के आसपास ही हुआ है और आपने ये शानदार bull_run देखा है जहां पे आपके रिटर्न्स बहुत ज्यादा शानदार बने हैं, बहुत ग्रीडी मत बनो, because जो शेयर बाजार है वो बहुत ही ज्यादा रफ होता है कई केसेस के अंदर और इस वजह से ज्यादातर लोग पैसा डुबा देते हैं अपना, because वो समझते नहीं है stock market की बेसिक टेंडेंसी कि stock market काम कैसे करता है। सो स्लोली स्टेडली शुरू करो इन्वेस्टिंग, लेकिन आज से शुरू कर दो। जरूरी नहीं है आपके पास दस लाख रुपए होंगे तब इन्वेस्ट करोगे, जरूरी नहीं है आपके पास पचास हजार रुपए होंगे तब इन्वेस्ट करोगे। आप पांच सौ रुपए से इन्वेस्ट करो और अपनी सिर्फ और सिर्फ एक अच्छी हैबिट डेवलप करने पे फोकस करो, ना कि बहुत ज्यादा रिटर्न के पीछे भागो। सेकंड पॉइंट है, इतना बेसिक पॉइंट है लेकिन इसको लोग कंसिडर नहीं करते। हर इंसान रिटर्न चाहता है, हर इंसान पोर्टफोलियो रिव्यू चाहता है, नहीं। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है एजुकेशन पे ध्यान दो ताकि उससे आप अपनी रेगुलर इनकम बढ़ा पाओ। देखो शेयर बाजार के अंदर पैसा बनाने के लिए ना दो चीजें आपको सबसे इंपॉर्टेंट चाहिए। पहली चीज है खुद की लर्निंग, ताकि आप एक खुद का पर्सपेक्टिव क्लियर कर पाओ, जो इस चैनल के ऊपर हम करने की कोशिश करते हैं कि आपको इतना डेटा ड्रिवन बना दें कि आपको कुछ भी क्वेश्चन हो तो आपका माइंड इतना शार्प हो जाए कि आप खुद उस चीज को गो थ्रू कर पाओ, खुद अपनी सिचुएशन को एनालाइज करके वहां पर डिसीजन ले पाओ। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि एनालाइज तो आप कर लोगे, लेकिन अगर आपके पास पैसा ही नहीं होगा तब stock market में इन्वेस्ट कैसे करोगे। तो इसी वजह से दूसरा स्टेप है कि अपनी एजुकेशन पे, लर्निंग पे और रेगुलर इनकम पे, एक्टिव इनकम पे इतना ध्यान देना है स्टार्टिंग के दो तीन साल, जिससे आपका एक्चुअल पैसा बनेगा। Because अगर आप stock market में पैसा नहीं लाओगे तो पैसा नहीं बनेगा। ये मैं बार बार रिपीट करता हूं इस वजह से, because लोग आते हैं दो हजार तीन हजार रुपए लेकर के और वो बहुत ज्यादा सीरियस लेते हैं शेयर बाजार को, नहीं लेना दो तीन हजार की एस I P कर रहे हो शेयर बाजार को सीरियस, क्योंकि वो दो तीन हजार आप सौ गुना भी कर लोगे तो भी एग्जैक्टली कुछ नहीं बनेगा आपके पास मेरे भाई। और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो तो सौ गुना करना और ज्यादा भी मुश्किल काम है, राइट। तो इस वजह से सेकंड चीज पे सबसे ज्यादा ध्यान दो, जो कि है आपकी सेल्फ लर्निंग। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज है, और अगर आपने इसको सही से समझ लिया तो आपकी आधी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इसी से निकल जाएगा। Stay informed but don't react, like over react तो बिल्कुल नहीं करना। अगर आप देखोगे रेगुलर डेज के अंदर मैं भी वीडियोस बनाता हूँ, अलग-अलग यूट्यूब चैनल भी बनाते हैं, न्यूज़ भी बनाते हैं, तो आज के डेट के अंदर डेटा इनफ्लो एक्सट्रीम है। आप कुछ भी डालोगे इंटरनेट पर सर्च होकर के मिल जाएगा, जिसको भी सब्सक्राइब किया हुआ है हर दिन एक से दो वीडियोस आपके पास आ रही होगी, जो कि अच्छी बात है क्योंकि आपको शायद हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल रहा है। और अगर आप इसी तरीके से सीखते रहोगे तो आप मार्केट के अंदर इन्फॉर्म्ड रहोगे, कुछ दिक्कत होगी तो आप निकल सकते हो। लेकिन आप ये समझो, इवन मैं हूँ, इवन कोई दूसरा चैनल है, हमें वीडियोस बनानी है, हमें हमेशा आपको अवेयर करना है, लेकिन आपको हर इंफॉर्मेशन पे रिएक्ट नहीं करना। इवन रिएक्ट कर भी रहे हो तो ओवर रिएक्ट नहीं करना। इसका एक बेसिक एग्जांपल देता हूँ। मैंने कुछ दिन पहले बताया कि यार स्मॉल कैप के अंदर मैं सेल कर रहा हूँ अपना इंडेक्स फंड, ठीक है। अगर किसी ने उस पूरी वीडियो को अच्छे से देखा होगा तो उसके अंदर एक बहुत अच्छी चीज मैंने बोली थी, मेरा टारगेट खत्म हो गया, जितना मेरे को पैसा बनाना था मैंने वहां पे पैसा बना लिया और मैं अब यहाँ से एग्जिट कर रहा हूँ because मैंने ये स्विंग के लिए इन्वेस्ट किया था और उसके साथ साथ मेरा जो कोर पोर्टफोलियो जिसमें क्वांट और निपॉन है उसके अंदर मैं आज भी इन्वेस्टेड हूँ। ये सिंपल सी चीज मैंने वहां पर डिस्कस करी थी, जिससे आपने वो चीज समझी, आपने वो चीज सीखी, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको वो चीज इंप्लीमेंट करनी है अपने पोर्टफोलियो के लिए भी। क्यों? क्योंकि मैंने वहां पे आपको रीजंस बताए। अगर आपके रीजन मेरे रीजन से मैच करते हैं तो डेफिनेटली आप वो चीज कर सकते हो, उसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन अगर मैंने बेचा तो जरूरी नहीं है आपको बेचना। इसी इसी तरीके से अगर कोई बड़ा इन्वेस्टर कुछ बेच रहा है तो जरूरी नहीं है वो आपको भी बेचना उसी टाइम पे है। सो हमेशा आपको इन्फॉर्म रहना है कि मार्केट में क्या चल रहा है, लोगों के तर्क वितर्क सब समझने हैं, लेकिन डिसीजन आपको खुद लेना है। और डिसीजन कैसे ले पाओगे? जब आपकी एजुकेशन अच्छी होगी, जब आप मार्केट को समझते होगे, जब आप मार्केट के फंडामेंटल इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स ये समझते होगे, सेंटिमेंट्स कैसे काम करते हैं ये समझते होगे, तब आप ले पाओगे डिसीजन। तो stay informed but don't over react, ये आपको याद रखना, ये आपके दिमाग में घुसना चाहिए। अदरवाइज आप हर एक न्यूज पे बाय और सेल करते रहोगे, उसका कोई सेंस नहीं बनने वाला, because जो न्यूज फ्लो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। फोर्थ, और ये इतना इंपॉर्टेंट है जितना लोग डिस्कस भी नहीं करते, चैनल के ऊपर क्या मैंने कहीं पे नहीं देखा जिसके बारे में ये चीज डिस्कस करी हुई हो, वो है इमोशन मैनेजमेंट। देखो, जब आप शेयर बाजार में होते हो ना, शेयर बाजार ना बहुत टेंशन वाला माहौल पैदा करता है आपके लिए। कभी यू एस आके हमला कर देगा, कभी जापान की इकोनॉमी बबल में आ जाएगी, कभी हिंडनबर्ग कभी हिंडनबर्ग आके रिपोर्ट पब्लिश कर देगा, कभी अदानी जी आकर के फट जाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक जो नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर है, जिसने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया हुआ है, जिसने stock market में डायरेक्ट स्टॉक खरीदे हुए हैं, वो बेचारा परेशान हो जाता है। क्यों परेशान हो जाता है? अगर कोई भी चीज होती है उससे स्मॉल कैप मिड कैप धड़ाक करके चार पांच परसेंट नीचे गिरता है और लोग बोलते हैं अरे भाई अरे भाई बाजार गिर गया, बाजार गिर गया।
बिल्कुल, क्यों? क्योंकि उनको बेसिक चीज समझ नहीं आती, इमोशंस मैनेजमेंट। जो इमोशन है जो आपके शरीर में ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहे हैं, किसी भी एक न्यूज को देख करके उसको संभालो। देखो, अगर आपके इमोशंस आपके कंट्रोल में नहीं है तो stock market की जो जर्नी है वो आपके लिए बहुत मेंटल प्रेशर क्रिएट करने वाली है और इससे आप परेशान हो जाओगे और आप समझ नहीं पाओगे क्या करना है, बेचना है, खरीदना है, खरीदना है, बेचना, अभी बेचना, कल बेचना, परसों बेचना है। नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं। जब भी आप stock market में इन्वेस्ट करते हो तो आप इन्वेस्ट करते हो किसी रीजन के वजह से, ठीक है। अगर आप mutual funds के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हो, डायरेक्ट स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं कर रहे, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आसान होता है। स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे तो थोड़ा मुश्किल होता है। जब आप म्यूचुअल फंड में जब आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो स्मॉल कैप में और आपने आज से शुरू करा, तो आपको पता है कि मेरा जो पाथ है वो सात साल का है। सात आठ साल में ना जाने कितने न्यूज आएंगे, ना जाने कितने न्यूज चले जाएंगे, ना जाने मैं कितनी बार बेचूंगा, ना जाने कोई दूसरा जो यूट्यूबर है वो कितनी बार बेचेगा, ना जाने कितनी बार सी सी एन बी सी वाले बंदे आकर के बोलेंगे कि बेच दो, मार्केट बबल में है। बट आपको पता है कि आप सात साल के लिए इन्वेस्टेड हो, राइट। और हर वीडियो आपके लिए होगी भी नहीं। इसी के साथ साथ अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टेड हो तो आपको ये पता होगा कि भाई अदानी के गिरने से मेरे बजाज फाइनेंस के गिरने का कोई लेना देना नहीं है, है ना, क्योंकि दो अलग बिजनेसेस हैं, दो अलग ग्रुप हैं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत इंपैक्ट आ सकता है। तो आपको इस लेवल की एनालिसिस करनी पड़ेगी और अपने इमोशंस को मैनेज करना पड़ेगा, दूसरे के डिसीजन से खुद पे इंपैक्ट नहीं आने देना होगा, तब जाकर के आप शेयर बाजार से पैसा कमा पाओगे। क्योंकि अगर आप इमोशनली स्टेबल नहीं हो, किसी ने कुछ बोल दिया उससे आप टेंशन में आ गए, आप कंफ्यूज हो रहे हो चीजों को लेकर के बार बार, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आप पैसा नहीं बनाओगे, एंड ऑफ the day आप बेच करके निकल जाओगे वो एसेट जिसको शायद आपने सात साल के लिए इन्वेस्ट किया हुआ है। और चाहे मैं हूं चाहे कोई भी इंसान है जो आपको बोल रहा है कि यार मैंने आज बेच दिया, वो आपको सिर्फ और सिर्फ एक अपडेट दे रहा है, वो आपको ये नहीं बोल रहा आप बेच दो। क्यों? क्योंकि हो सकता है उस बंदे का गोल पूरा हो गया हो लेकिन आपका नहीं है। तो इस वजह से जब आप इन्वेस्ट करते हो ना तो आपका एग्जिट प्लान रेडी होना चाहिए, तो उससे आपके जो रिटर्न है और जो अच्छे रिटर्न है उसके आने की चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी के साथ साथ जब बाजार गिर रहा हो तो भी डरना नहीं, जब बाजार बढ़ रहा हो तो बहुत खुश होने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि इससे आपके जो इमोशंस हैं वो बैलेंस नहीं रहते, क्योंकि वो अनरियलाइज गेन और वो अनरियलाइज प्रॉफिट है, जब तक आप उसे बुक नहीं करते तो वो रियलाइज नहीं हुआ, मतलब आपके अकाउंट में हिट नहीं हुआ, ना आपने प्रॉफिट कमाया और ना ही आपने लॉस बुक करा। तो इमोशन मैनेजमेंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है शेयर बाजार के अंदर। फिफ्थ, और इसके बारे में कोई बात नहीं करता, हर इंसान बात करता है long term, long term, long term, जिसको उठाओ लॉन्ग टर्म बहुत बढ़िया है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग बहुत अच्छी काम करती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप एक इंटेलिजेंट इन्वेस्टर हो, आप थोड़े बहुत पढ़े लिखे इन्वेस्टर हो, अगर आप बाजार को समझते हो, अगर आप पोर्टफोलियो रीबैलेंस करना जानते हो, स्पेशली अगर आप डायरेक्ट स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो उस केस में, तो आपको पता होना चाहिए कि पोर्टफोलियो रीबैलेंस नाम की चीज होती है।
अगर आप रिसेंटली देखोगे इन म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज काफी सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो small cap, mid cap, flexi cap को छोड़ करके सेक्टोरल फंड्स में जा रहे हैं, जैसे डिफेंस हो गया, पी एस यू हो गया, अलग अलग डिफेंस फंड, अलग अलग सेक्टोरल फंड्स के अंदर जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपना कोर पोर्टफोलियो खराब कर लिया इस वजह से। क्यों? क्योंकि जो हमें रिसेंटली डेटा बताता है ए एम एफ आई का कि भाई ज्यादातर लोग सेक्टोरल फंड्स में जा रहे हैं, इवन उनके पास मिड कैप और स्मॉल कैप के mutual funds नहीं है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि इस समय पे वो सेंटीमेंट को ड्राइव करने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पैसा बन रहा है वहां पे वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। कोई गलत बात है? बिल्कुल नहीं, कोई गलत बात नहीं है, ये गलती मैंने लास्ट टाइम करी थी। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, जब बाजार के तेवर बदल रहे हैं, एक इंडस्ट्री को छोड़ करके वो दूसरी इंडस्ट्री के साथ फोकस कर रहा है, तो आपका जो पोर्टफोलियो है वो रीबैलेंस होना चाहिए। सबसे पहली चीज, आपके पोर्टफोलियो के दो मेन हिस्से हो सकते हैं। अगर आप एकदम फ्रेश इन्वेस्टर कर रहे हो, एकदम नए नए आए हो, तो mid cap, small cap, flexi cap से निकलने की जरूरत नहीं है, you are good to go. लेकिन अब आपको हो चुके हैं मान लो दो साल तीन साल के आसपास, तो आप अलग अलग सिनेरियो को टैप करने की कोशिश कर सकते हो, क्योंकि आपकी लर्निंग उस लेवल पे हो चुकी होगी। इस केस में आप सेक्टोरल फंड्स को कंसिडर कर सकते हो कि कौन से अंडर वैल्यूड है, कौन से ओवर वैल्यूड है, इसके अकॉर्डिंग अपने पोर्टफोलियो को शिफ्ट कर सकते हो। इसी के साथ साथ अगर आपको लगता है कि बाजार तीन चार साल से मरा हुआ है, तो उस केस के अंदर अगर आप चाहो तो लोन लेकर के भी इन्वेस्ट कर सकते हो, उस समय पे आप लेवरेज ले सकते हो। लेकिन ये उनके लिए नहीं है जो कि एकदम फ्रेश इन्वेस्ट करने आए हैं, जो जो एक साल पहले आए हैं उनके लिए नहीं है ये चीज। ये चीज उनके लिए है जिसको ऑलरेडी दो साल तीन साल हो चुके हैं, मार्केट को समझते हैं, इमोशनल मैनेजमेंट करना सीख चुके हैं, उनके लिए ये चीज काफी अच्छे तरीके से काम करेगी और एक्स्ट्रा अल्फा आपके लिए निकाल करके लेके आएगी। अगर आपको एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर बनना है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको जल्दी पैसे कमाना है, ये चीज आपके हाथ में है, ये चीज आपको सीखनी पड़ेगी। अभी तक वीडियो देख लिया तो मैं आपको सिक्स्थ और एक बोनस टिप दे देता हूं। देखो, हर इंसान आपको एक चीज समझा रहा है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग अच्छी है, बहुत अच्छी है, लेकिन आपको हमेशा टैक्स हार्वेस्टिंग और टैक्स को मैनेज करना भी आना चाहिए। सपोज करो एक ऐसा बंदा है जिसने बहुत शिद्दत से अपना पैसा इन्वेस्ट किया अपने शेयर बाजार के अंदर, उसने बहुत मेहनत करी, अगले पंद्रह बीस साल के अंदर काइंड रहा हमारा बाजार भी, उसने एक करोड़ के आसपास बना लिया पैसा। अब उसने टैक्स हार्वेस्टिंग को कभी कंसिडर ही नहीं करा और वो लगातार एस I P करता रहा सब लोगों को सुन करके। अब जब वो एक करोड़ के आसपास पहुंच गया तो यहाँ पे दो मेजर दिक्कत हो सकती है। पहली दिक्कत टैक्सेस। जैसे ही अगर आप रिसेंटली देखोगे तो जो हमारे टैक्सेस थे वो एकदम से बढ़ चुके हैं, तो मोस्ट प्रॉब्ली पंद्रह बीस साल में taxes up to thirty forty percent तक भी चले जाएं, इवन आपका जो अदर इनकम वाला पार्ट होता है उसके अंदर भी आ जाए। तो जैसे ही आप बेचोगे म्यूचुअल फंड वैसे ही आप पे लगेगा बहुत मोटा टैक्स। तो ये एक मेजर दिक्कत हो सकती है, जो आपका गोल है वो एकदम से आपको लगेगा पूरा हुआ, लेकिन जैसे ही टैक्स दोगे आप बोलोगे यार मैं तो एकदम से पीछे आ गया। क्यों? क्योंकि आपने टैक्स हार्वेस्टिंग नहीं करी।
सेकंड चीज, अगर आप टैक्स हार्वेस्टिंग करते भी हो तो उसको सही तरीके से करना आपको आना चाहिए कि भाई अगर मैंने चार पोजीशन बिल्ड करी और कई बार गलत भी होंगी उसके अंदर, तो उस केस में क्या होगा, मैं लॉस को बुक कर लूं और इसको मैं टैक्स हार्वेस्ट की तरह दिखा दूं। अगर मैंने प्रॉफिट बुक करना है तो एक लाख डेढ़ लाख क्या एक लाख एक लाख पच्चीस हजार के आसपास लॉन्ग टर्म के अंदर हमें बेनिफिट मिलते हैं, तो मैंने वो प्रॉफिट बुक करके टैक्स हार्वेस्ट कर लिया। ये कुछ बेसिक चीजें हैं, अगर आप ये चीज करोगे ना तो इन लॉन्ग रन आपका जो पोर्टफोलियो है वो बहुत अच्छे रिटर्न देगा और इसी के साथ साथ आप टैक्स बेनिफिट भी उठा पाओगे। अदरवाइज अदर अदरवाइज किसी का एक करोड़ रुपए बन गया सिर्फ प्रॉफिट, उस पर सिंपली आपने बारह परसेंट के आसपास का टैक्स दे दिया। तो आप मुझे सिंपल मैथ बता दो कितना परसेंट का आपने टैक्स दिया। ये बहुत सिंपल है, I hope आप समझते होंगे। सो ये कुछ मेजर पॉइंट्स थे जो प्रैक्टिकल लाइफ से मैंने सीखे हैं, जिसने मेरी ग्रोथ में काफी ज्यादा हेल्प करी है, जिसने मुझे एक ऐसे मिडिल क्लास इंसान से उठा करके इतना बना दिया कि आज मैं आपके सामने एटलीस्ट कैमरे पे बात कर पा रहा हूँ। इतना कॉन्फिडेंस दिया है और कॉन्फिडेंस आता है सिर्फ और सिर्फ थोड़ा बहुत पैसा हो आपके पास और आप अपनी लाइफ को अच्छे से ड्राइव कर पा रहे हो तब। अगर आपको वीडियो पसंद आई, कुछ भी नया सीखने को मिला है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके लिए totally free. Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.